हेलो दोस्तों, मैं हूं kajal और आप देख सकते हैं मैं यहां पर एसएससी की ऑफिशियल साइट पर हूं। आज मैं आपके लिए जो है Ssc gd के बारे में जो है इंफॉर्मेशन नॉलेज लेकर आई हूं, जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि आपकी जो है answer key जो है बहुत जल्द आने वाली है। ये answer key कब तक आ जाएगी वो बताऊंगी। और गाइस, जो स्टूडेंट काफ़ी टाइम से अपने रिज़ल्ट का वेट कर रहे हैं, क्योंकि एग्ज़ाम ख़त्म होता नहीं है और स्टूडेंट जो है अपने रिज़ल्ट की बेसब्री से वेट करने लग जाते हैं, क्योंकि सभी को गाइस ये रहता है कि कब हमें जो है हमारी मेहनत का जो है परिणाम मिले। तो उस चीज़ के भी बारे में बताऊंगी। थोड़ा सा वीडियो में बना रहना होगा, थोड़ा सा पेशेंस आपको रखना पड़ेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए हुए। तो देखिए अभी तो गाइज़ अभी आपके एग्ज़ाम चल रहे हैं जो कि अभी 15 दिसंबर तक चलेंगे। तो मैं बता देती हूँ, सबसे पहले आपको जो है एक चीज़ की नॉलेज और दे देती हूँ। कट ऑफ के बारे में जो है नॉलेज आपको बाद में बनाऊंगी, उस पर नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लेंथ हो जाएगा। आज की इस वीडियो में केवल हम answer key और जो है result के बारे में ही बात करेंगे। कट ऑफ के बारे में नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं बता दूंगी। बस इतना समझ लीजिए कि आपकी जो है इस बार जो है निगेटिव मार्किंग जो है जुड़ गई है। जी हाँ, निगेटिव मार्किंग तो आप समझते ही होंगे। अगर आपके जो है पॉइंट ट्वेंटी फाइव की निगेटिव मार्किंग जुड़ती है, अगर आपका जो है चार क्वेश्चनों पर जो है जैसे चार क्वेश्चन आपके रॉन्ग हो गए तो समझ लीजिए आपका जो है एक नंबर कट गया। तो ये होती है निगेटिव मार्किंग। आई होप आप सभी को पता होगा, कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करें तो इतना तो सबको नॉलेज होती ही है। अब आगे जो है आगे की बात कर लेते हैं, आगे की बात कर लेते हैं आपकी जो है answer key के बारे में। तो देखिए हर बार ये होता है जब भी जो है GD का हो या फिर एसएससी का तो रूल ही चल रहा है, एमटीएस हो, सीजीएल हो, स्टेनो हो, जितनी भी एसएससी से पोस्ट निकलती हैं उनमें यही प्रोसीजर चलता है कि जब भी एग्ज़ाम होता है तो एग्ज़ाम के जो है चार दिन या पाँच दिन पहले जो है एडमिट कार्ड आ जाता है और आपकी जो है answer key। अब बात रही answer key की, तो जब भी हमारा एग्ज़ाम होता है तो एग्ज़ाम के गाइस दस बा-, दस दिन बाद जो है आपकी answer key आ जाती है। तो जैसे अगर पंद्रह दिसंबर को आपका एग्ज़ाम जो है ख़त्म होता है तो पंद्रह और दस सीधा सा हिसाब है, पच्चीस, पच्चीस दिसंबर को तो क्रिसमस डे है तो उस दिन तो शायद पॉसिबल नहीं हो पाएगा, एक दो दिन आगे पीछे हो ही जाता है। तो गाइस आपका जो है छब्बीस दिसंबर तक जो है आपकी आ जाएगी answer key। जी हाँ, answer key आपको जो है छब्बीस दिसंबर तक देखने को मिल जाएगी। और वहीं अगर आपकी result की बात करें तो GD का जो result है हर बार ये होता है कि जब result आपका एग्ज़ाम होता है तो एग्ज़ाम होने के वन मंथ बाद आता है आपका result. तो पंद्रह दिसंबर के हिसाब से गाइस पंद्रह जनवरी तक आपको जो है result अपना ये देखने को मिल जाएगा। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना। एक न्यू व्यूअर हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर देना, अपने दोस्तों में शेयर कर देना। अभी के लिए guys thank you for watching this video. Next video में मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। अभी चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.